तो भाई लोग आज की इस वीडियो में ना हम लोग एक काफ़ी ज़्यादा अच्छा टॉपिक पर बात करने वाले हैं। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अपना जो photoshop होता है ना, photoshop में photo editing कैसे करते हैं। जी हाँ दोस्तों, photo editing Photoshop में कैसे करते हैं, पूरा ट्यूटोरियल हम लोग आज की इस वीडियो में बात करेंगे। complete tutorial photo editing के ऊपर photoshop में। फर्स्ट ऑफ ऑल ना आप लोग कुछ कुछ मेरा एडिट किया हुआ ना फोटोज़ का सैंपल देख लो, तब जाकर के आप लोग यकीन हो जाएगा। बिफोर और आफ्टर आप लोग दोनों देख लेना कि मैंने किस टाइप का एडिटिंग किया है photoshop में। सो ओवरऑल अगर मैं बोलूँ ना तो आप लोगों को इस वीडियो में ना photo editing से रिलेटेड सारा ना जो डाउट है ना, मतलब photo editing कैसे करते हैं photoshop में, सारा चीज़ आप लोगों को क्लियर हो जाएगा। आप लोग ये सब सैम्पल्स तो photoshop में देख ही लेंगे कि मैं, अब मैंने आप लोगों को दिखा दिया, पहले आप लोग सैम्पल्स तो देख ही लिए होंगे। तो मैंने इस टाइप का जो फोटो एडिट सब इसमें किया हुआ है, जैसे कि आप लोग यहाँ पर ही देख लो। ओके, तो पूरा चीज़ आप लोगों का photo editing से रिलेटेड इस वीडियो में क्लियर हो जाएगा कि बाल कैसे खड़ा करते हैं, आप लोगों का कटआउट कैसे करते हैं, आप लोगों का बैकग्राउंड कैसे हटाते हैं, आप लोगों का कलर Grading कैसे करते हैं, बाल को कैसे खड़ा करते हैं, फेस स्मूथ कैसे करते हैं, ऑयल पेंट कैसे अप्लाई करते हैं, सारा का सारा चीज़, पेपर कैसे ऐड करें। ओके, तो सब चीज़ आप लोगों को इस वीडियो में क्लियर हो जाएगा। तो ब्लर व्लर कैसे करते हैं, सब चीज़ photo editing से रिलेटेड आप लोग भी ना इस वीडियो को देखने के बाद ना आप लोग भी इस टाइप का photo editing करना हर काफ़ी हद तक जाओगे। अब वो आप लोगों का क्रिएटिविटी के ऊपर डिपेंड करेगा कि आप लोग किस टाइप का एडिटिंग अपना कर पाते हो। सबसे पहले तो आप लोगों का photoshop चाहिए होगा। अगर आप लोगों के पास photoshop है तो बहुत अच्छा बात है, अगर नहीं है ना तो आप लोग ये अडोब का वेबसाइट से आप लोग जा करके ना डाउनलोड कर सकते हो। ओके, तो यहाँ से आप लोग जाकर डाउनलोड कर लेना, अगर नहीं है तो, अगर है तो बहुत अच्छा बात है। तो चलिए जानते हैं कैसे एडिट करते हैं पूरा complete tutorial. अगर आप लोग का भी इंटरेस्ट है आपके Pc रिलेटेड और लैपटॉप रिलेटेड कंटेंट में ना, तो आप हमारे चैनल को SUBSCRIBE करके बेल आइकन को ऑल पे सेट जरूर कर लेना, क्योंकि आपका एक SUBSCRIBE और आपका एक लाइक ना हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा कीमती है। और इस वीडियो को रिगार्डिंग किसी भी टाइप का डाउट होना तो आप मेरे को instagram पे मैसेज करके मेरे से पर्सनली आप पूछ भी सकते हो। अब देखो भाई लोग, मैं इस वीडियो में ना मैं पूरा जो होता है ना पूरा टूल के बारे में बात बिल्कुल नहीं करूंगा। मैं उस टूल के बारे में बात करूंगा जो टूल आप लोगों को ना photo editing में ज़रूरत पड़ता है। यानी कि मैं इस वीडियो में ना टोटल तीन टाइप का photo editing के बारे में बात करूंगा। एक photo editing रहेगा आप लोगों का Manipulation, एक रहेगा कलर Grading और एक रहेगा रिटचिंग। यानी कि कलर Grading, Manipulation और रिटचिंग, तीन टाइप का photo editing हम लोग इस वीडियो में सीखेंगे कि इन तीन टाइप का photo editing के ऊपर हम लोग बात करेंगे। जी हाँ दोस्तों, तो वो सब photo editing करने में जो जो भी आप लोगों का टूल का यूज़ होता है ना, वो सब हम लोग आज के इस वीडियो में कवर कर लेंगे। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि ये फुल photoshop tutorial नहीं है, ये बस आप लोगों का photo editing tutorial है photoshop में। तो photo editing करने के लिए आप लोग की कौन कौन सा टाइप का photo editing होता है, कैसे photo editing होता है, ज़्यादातर आप लोग कौन कौन सा यूज़ होता है, वो सारा मैं इस वीडियो में कवर कर लूँगा। तो चलिए बात करते हैं सबसे पहला photo editing के बारे में, जिसका नाम है कलर ग्रेडिंग। अब कलर ग्रेडिंग करने के लिए ना मैं यहाँ पर ही ना, यहाँ पर ही मेरे पास बहुत सारा फोटो है, तो मैं इनमें से एक फ़ोटो को यूज़ करूँगा। तो यहाँ देख सकते हैं मैं अपना photoshop ओपन करके रखा हुआ हूँ। तो photoshop में आप लोगों को किसी भी फोटो को ना कलर ग्रेडिंग करना है ना, आप लोगों को यहाँ पर ही ड्रैग एंड ड्रॉप कर लेना है। तो कलर ग्रेडिंग के बाद ना हम लोग बात करेंगे मैनिपुलेशन, मैनिपुलेशन के बात करेंगे रिटचिंग का। तो सबसे पहले बात करके कलर ग्रेडिंग में यहाँ देख सकते हैं हमारा एक नॉर्मल सा बोरिंग सा फोटो है, आप लोग देख सकते हैं एकदम सिंपल सा फोटो है जिसमें कि कुछ भी कलर ग्रेडिंग नहीं हुआ है, जो कि नॉर्मल सा एक फोटो लिया हुआ है। तो यहाँ पर ही अगर आप लोगों को photoshop में कलर ग्रेडिंग करना है, ध्यान रहे photoshop में कलर ग्रेडिंग करने के लिए ना बस एक ही एक ही टूल का यूज़ होता है। यहाँ पर ही फिल्टर में चल जाना, फिल्टर में चल जाने के बाद यहाँ पर ही आप लोगों को कैमरा रॉ फिल्टर मिलेगा। तो कैमरा रॉ फिल्टर में ना आप लोगों को चल जाना है और यहाँ पर ही आप देख सकते हो, यहाँ पर ही आप लोगों को कुछ इस टाइप का खुल करके आएगा, जैसे कि आप यहाँ पर ही पूरा एकदम बढ़िया से देख लो, इस टाइप का खुल करके आएगा। यहाँ आप लोगों को बेसिक मिलेगा। अब बेसिक में क्या है ना, आप लोग ना यहाँ पर ही एक्सपोजर वगैरह, हाईलाइट्स वगैरह, वाइट्स वगैरह, ब्लैक्स वगैरह, ये सब एडजस्ट करते हो। अब ये आप लोगों के ऊपर डिपेंड करता है कि आप लोग किस टाइप का एडजस्ट करते हो, क्योंकि हर फोटो का अलग अलग होता है। ओके, तो आप लोगों को ये चीज़ ध्यान देना है। अगर आप लोगों का फोटो में हाईलाइट्स कम है तो आप लोग हाईलाइट्स कम कर देना, हाईलाइट्स ज़्यादा है तो आप लोग हाईलाइट्स कम कर देना, हाईलाइट्स कम है तो ज़्यादा कर देना, एक्सपोजर बहुत ज़्यादा है तो एक्सपोजर कम कर देना, कॉन्ट्रास्ट कम है तो कॉन्ट्रास्ट बढ़ा देना। तो अब आप लोगों पे डिपेंड करेगा। तो यहाँ पर ही मेरे फोटो में जो भी चीज़ है ना, तो मैं इसके ऊपर कुछ कुछ मेरे को जैसा सही लग रहा है तो मैं यहाँ पर ही अप्लाई कर देता हूँ। जैसे कि मैं यहाँ पर ही थोड़ा सा यहाँ पर ही मैं एक्सपोजर को थोड़ा सा बढ़ा देता हूँ, तो मैंने यहाँ एक्सपोजर को बढ़ा दिया। अब यहाँ से मैं थोड़ा सा कंट्रास्ट को बढ़ा देता हूँ। यहाँ से फॉर सपोज मैं हाईलाइट्स को थोड़ा कम कर देता हूँ, जैसे कि आप यहाँ पर ही देख सकते हो। तो मैंने यहाँ हाईलाइट्स कम कर दिया और यहाँ से मैं हल्का शैडोज़ को बढ़ा देता हूँ, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ हमने जो शैडोज़ है ना उसको इंक्रीज़ कर दिया, शैडोज़ इंक्रीज़ कर दिया, यहाँ से हमने वाइट को कम कर दिया। तो आप लोग अपना फ़ोटो के मुताबिक देख लेना कि आप लोगों का फ़ोटो कैसा है, हर फोटो में अलग अलग होता है, तो इसका भी आप लोगों को ध्यान देना है। यहाँ पर ही आप लोगों को ब्लैक्स मिल गया, तो ब्लैक्स भी मैं यहाँ पर ही फॉर सपोज कम कर दिया। आप लोग ना ऐसे हर फोटो में कर करके देखना, आप लोग अपने मुताबिक करना, आप लोगों का फोटो में जो मैच करेगा ना वो आप लोग रखना, क्योंकि हर फोटो में अलग होता है। मैं फिर बोल देता हूँ आप लोगों को। यहाँ मैं हल्का क्लियरिटी को बढ़ा देता हूँ, और जिससे कि हमारा जो फोटो में ना, जब मैं कलर ग्रेडिंग करूँगा ना तो और ज़्यादा बेहतर लगेगा फ़ोटो देखने में। तो ये सब तो मैंने कर दिया, जैसे कि देख सकते हैं यहाँ से मैं और थोड़ा सा ब्राइटनेस एक्सपोजर को इंक्रीज़ कर देता हूँ। तो यहाँ एक्स एक्सपोजर इंक्रीज़ कर दिया। यहाँ पर मैं हल्का सा वाइब्रेंस को बढ़ा दूंगा, तो यहाँ से हमने वाइब्रेंस को हल्का सा बढ़ा दिया। अब यहाँ पर आप लोगों को कर्व टूल मिलेगा, तो यहाँ पर ही हम लोग कर्व टूल वगैरह का बात नहीं करेंगे, क्योंकि जो है ना आप लोगों का कलर ग्रेडिंग में कर्व टूल आप लोग चाहे तो यूज़ कर भी सकते हो, नहीं भी यूज़ करते हो, यूज़ करेंगे तो और ज़्यादा बेहतर होगा, तो वो आप लोगों का मन। तो यहाँ पर ही हम लोग डिटेल्स का भी आप लोग यूज़ कर सकते हो। अगर आप लोग अपना फोटो में शार्प शार्पनेस वगैरह ऐड करना है तो वो सब आप लोग नॉइज़ वगैरह ऐड कर रहे हो, नॉइज़ रिडक्शन वगैरह, तो वो सब भी आप लोग चाहे तो इससे यूज़ कर सकते हो। तो डिटेल्स अभी हम लोग यूज़ नहीं करेंगे, हम लोग जो यूज़ करेंगे वो है कलर मिक्सर। तो कलर मिक्सर में आप लोग आ जाओगे ना, तो यहाँ पर आप लोगों को काफ़ी सारा मिलेगा, जैसे कि red, orange, yellow, green, aquas, blue. तो अब देखो रेड मतलब अगर आप लोगों का जहाँ पर भी रेड कलर होगा ना तो वहाँ से आप लोग कलर जो चेंज कर सकते हो। फॉर सपोज मेरा यहाँ पर ही देख सकते हो ग्रीन है, तो अगर मैं ये जो येलो है ना, जैसे कि आप यहाँ पर ही देख सकते हो, अगर मैं इस येलो को कम कर दूंगा ना तो देख, देखना अभी मेरा जो है ना, जो लीव्स का कलर है ना वो भी येलो में कन्वर्ट होने लगेगा। अगर मैं ये ग्रीन को भी कम कर दूंगा तो देखना कैसे हमारा जो है ना वो देख सकते हो हमारा येलो में कन्वर्ट हो गया। अभी से जो हमारा फोटो में है ना वो शेप आना स्टार्ट हो चुका है। यहाँ से आप देख सकते हो, अब आप लोग यहाँ पर ही ब्लू देख रहे हो, तो ब्लू आप लोग देख सकते हो यहाँ पैंट है, तो अगर आप लोग ब्लू को कम करोगे ना तो अभी देखना हमारा जो ब्लू पैंट कलर है ना वो और ज़्यादा ब्लू हो जाएगा। जैसे कि आपने अभी देखा ये ऐसे था, ये ऐसे हो गया, जो कि अभी देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। यहाँ से आप लोग जो पर्पल है ना इसको भी चाहे तो बढ़ा सकते हो, तो आप, ये आप लोगों का मन, तो हम लोग हल्का सा एकदम बढ़ाएंगे। यहाँ सैचुरेशन में ना आप लोगों का, या फॉर सपोज आप लोग येलो कलर में सैचुरेशन बढ़ाना है तो आप लोग येलो का सैचुरेशन बढ़ा सकते हो। तो हमने हल्का सा येलो में सैचुरेशन को इंक्रीज़ कर दे, यहाँ से हम लोग इसको फुल भी कर सकते हैं, मगर हल्का सा इतना ठीक है। और ग्रीन को भी हम लोग हल्का से यहाँ पर ही इतना ठीक है। यहाँ पर हम लोग इतना रख दिया। यहाँ पर ये ब्लू आप लोगों को मिलेगा, तो ब्लू आप लोग जैसे कि देख सकते हैं यहाँ ब्लू, ये ब्लू है, तो आप लोगों का ये जो ब्लू है ना इसका सैचुरेशन इंक्रीज हो जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पर ही देख सकते हो। ऑरेंज में अगर आप लोगों को इंक्रीज करना है ऑरेंज रेड, तो आप लोग ऑरेंज रेड वगैरह में इसको इंक्रीज कर, जैसे कि देख सकते हो हमारा जो लिप का कलर है ना वो यहाँ पर आप लोग हल्का सा इंक्रीज कर सकते हो। यहाँ अगर आप लोग ऑरेंज बढ़ाओगे तो आप लोगों का स्क्रीन का स्किन का कलर चेंज होगा। यहाँ अगर आप लोग ऑरेंज बढ़ाओगे तो, मगर हमें ऑरेंज नहीं बढ़ाना है तो हम लोग ऑरेंज को कम कर देंगे। हमारा जो हमारा जो लिप्स है ना उसको हम लोग हल्का सा इंक्रीज कर देंगे ताकि हमारा जो लिप्स है वो ये रेड टाइप का हो जाए। यहाँ सब आप लोग ल्यूमिनेस मिलेगा। ल्यूमिनेस में क्या होता है ना, यहाँ आप लोग देख सकते हो ल्यूमिनेस में रेड, ऑरेंज, येलो, ग्रीन ये सब दिया हुआ है। तो जो सेपरेट जो रेड है ना, तो रेड का क्या होगा, अगर आप लोग रेड बढ़ाओगे तो रेड में है ना जो ब्राइटनेस है ना वो ऐड हो जाएगा। देखो कैसे हमारा रेड थोड़ा सा ब्राइट हो गया। अब अगर आप लोगों को फेस थोड़ा सा थोड़ा सा उजाला चाहिए ना, यानी कि थोड़ा सा ब्राइट चाहिए ना, तो यहाँ से आप लोग जो ऑरेंज है ना इसको बढ़ा दोगे ना तो आप लोग जो फेस है ना वो और ज़्यादा देख सकते हो हमारा वाइट हो गया, जैसे कि आप अभी स्क्रीन पर देख सकते हो। और यहाँ से अगर आप लोग ये येलो बढ़ा दोगे ना तो आप लोगों का जो येलो है ना वो ज़्यादा हो जाएगा, मगर हमें नहीं चाहिए इतना। यहाँ अगर आप लोग ब्लू बढ़ा दोगे तो हमारा जो पैंट का कलर है वो ब्लू हो जाएगा बहुत ज़्यादा, मगर हमें नहीं चाहिए। तो ज़्यादा आप लोगों को इसमें करना भी नहीं है, हद से ज़्यादा भी करोगे ना तो उतना अच्छा लगेगा नहीं। तो ये सब तो मैंने बता दिया। अब और ज़्यादा अच्छा के लिए तो आप लोग यहाँ ऑप्टिक्स में जा करके यहाँ वाइब विगनिंग इफेक्ट डाल सकते हो, जैसे कि आप देख सकते हो ये वाला इफेक्ट, जो कि और ज़्यादा अच्छा लगेगा देखने में। तो अभी आप देख सकते हो फोटोज़, अभी आप यहाँ पर एक बार देखो।
तो यहाँ पहले का अभी का देख लो, अभी का आप लोग जैसे कि देख सकते हो और पहले का आप लोग जैसा कि देख सकते हो, ये बिफोर है, ये आफ्टर है। अब आप देख सकते हो दोस्तों हमारा कलर ग्रेडिंग करने के बाद ना जो फोटो है कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है। तो ये सब आप लोग जो देख रहे हो ना, ये सब पिंपल वगैरह हो गया, ये सब आप लोगों का फेस का जो ब्राइटनेस हो गया, यानी कि फेस को थोड़ा ग्लो और थोड़ा गोरा करना हो गया, आप लोगों का फेस वगैरह में स्मूदिंग हो गया, आप लोगों का जो बाल को खड़ा करना हो गया। तो ये सब हम लोग बात करेंगे रिटचिंग में। ये है आप लोगों का कलर ग्रेडिंग। कलर ग्रेडिंग में हम लोग से बात करेंगे आप लोगों का, जैसे कि देख सकते हो कलर से रिलेटेड, तो हमने कलर से रिलेटेड बात कर दिया। आप लोग जैसा कि देख सकते हो बिफोर देख लो, आफ्टर देख लो, कलर ग्रेडिंग आप लोगों का यही जो आप लोग कैमरा रॉ देखे ना इसी में होता है। अब ये आप लोगों का भी डिपेंड करेगा कि आप लोग किस टाइप का कलर ग्रेडिंग इसमें करते हो। तो ये तो हो गया कलर ग्रेडिंग से रिलेटेड। अब बात करते हैं मैनिपुलेशन एडिटिंग के बारे में। तो अब बात करते हैं मैनिपुलेशन एडिटिंग किसको बोलते हैं। मैनिपुलेशन एडिटिंग उसको बोलते हैं जिस फोटो को आप लोग, फोटो का फॉर सपोज ये मेरा एक फोटो, यहाँ पर ही अगर हम लोग ये इसको अगर, अगर हम कट करके, जैसे कि देख सकते हो अगर हम लोग अपना ये जो फोटो में इस ये पूरा को कट करके बैकग्राउंड चेंज करते हैं ना, तो उसी को बोलते हैं मैनिपुलेशन। अब आप लोग वो मैनिपुलेशन में ना हल्का फुल्का कलर ग्रेडिंग भी ऐड कर सकते हो। अगर आप लोग किसी भी फोटो में ना कलर ग्रेडिंग, मैनिपुलेशन और आप लोगों का रिटचिंग तीनों को एक साथ ऐड कर देते हो ना, तो वो फोटो और ज़्यादा अच्छा लगता है। कलर ग्रेडिंग में अगर आप लोग हल्का रिटचिंग भी ऐड करोगे ना तो वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है देखने में। तो मैनिपुलेशन में हम लोग से बात करेंगे आप लोगों का बैकग्राउंड चेंज करने के बारे में, आप लोगों का बैकग्राउंड चेंज कैसे करते हैं, आप लोगों का बैकग्राउंड से मैच कैसे करवाते हैं फोटो को, तो हम लोग इसके ऊपर ज़्यादा फोकस करेंगे। तो फॉर सपोज मेरे पास ये एक फ़ोटो है, तो मैं यहाँ पर ही ड्रैग एंड ड्रॉप करके ना यहाँ पर ये फोटो को इंपोर्ट कर दूंगा। तो इंपोर्ट कर देंगे ना आप लोग, जैसे कि जैसे ही आप लोग यहाँ इंपोर्ट कर देंगे, यहाँ फोटो ले आएंगे, तो अब आप लोगों को ना अपना फोटो को ना कटआउट करना पड़ेगा। अब कटआउट कैसे करना है, तो कटआउट करने के लिए ना आप लोगों का यहाँ पर ही यहाँ पर ही आप लोगों को काफ़ी सारा टूल देखने को मिलेगा, मगर कटआउट करने के लिए ना सिर्फ दो टूल का इस्तेमाल ज़्यादा मैं करता हूँ। एक है अगर आप लोग इसमें राइट क्लिक करोगे ना, एक है आप लोगों का क्विक सिलेक्शन टूल और एक है आप लोगों का यहाँ पर ही जैसे कि देख सकते हो ये पेन टूल, पेन टूल जैसे कि आप यहाँ पर ही देख सकते हो। पेन टूल ना आप जैसे कि देख सकते हो यहाँ पेन टूल में ना आप लोगों का टाइम ज़्यादा लगता है, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हो पेन टूल में ना आप लोगों का टाइम ज़्यादा लगेगा, मगर पेन टूल का जो कटआउट होता है ना वो देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। जी हाँ दोस्तों, मगर जो यहाँ पर देख सकते हो क्विक सिलेक्शन टूल भी आप लोगों को मिलेगा। क्विक सिलेक्शन टूल में ना हल्का फुल्का जगह कुछ कुछ छूट जाता है, अगर आप लोग हड़बड़ी यानी कि जल्दी है ना, तब आप लोग ये क्विक सिलेक्शन टूल का इस्तेमाल कर सकते हो। ये क्विक सिलेक्शन टूल ना आप लोगों का जो फोटो है ना वो ज़्यादा जल्दी, जैसे कि देख सकते हो हमारा पूरा अब हम लोग सेलेक्ट करते जा रहे, हमारा जो फोटो को है ना वो सेलेक्ट करते जा रहा और हम लोग फिर लास्ट में इसको कटआउट कर देंगे। वो भी बात करेंगे कटआउट कैसे करना है। यहाँ पर हम लोग देख सकते हो इस टाइप का हम लोग फोटो को अपना सेलेक्ट कर दिया।
जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पर हम लोग फटाफट इसको सेलेक्ट कर देते हैं। यहाँ पर भी हमारा जो है ना बेफालतू का ये वाला सेलेक्ट हो गया, तो हम लोग ये माइनस वाला में क्लिक करेंगे। माइनस जैसे कि देख सकते हैं क्विक सिलेक्शन टूल का एक माइनस भी है यहाँ पर ही, तो हम इसमें क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो भी बेकार वाला है ना वो डिसलेक्ट हो जाएगा। यहाँ देख सकते हो मेरे को ये सब एरिया नहीं चाहिए, तो ये सब एरिया नहीं चाहिए ना, तो हम लोग यही माइनस वाले को सेलेक्ट करेंगे तो अब हमारा ये जो है ना जगह ये डिसलेक्ट हो जाएगा। जैसे कि आप यहाँ पर ही देख सकते हो, यहाँ हम लोग इसको तो जूम कर देंगे और क्विक सिलेक्शन टूल्स यहाँ पर ही हम लोग इसको यहाँ से क्विक सिलेक्शन टूल का आप लोग यहाँ साइज़ कम कर सकते हो, तो हम लोग यहाँ साइज़ कम कर दिए, जैसे कि आप यहाँ पर ही देख सकते हो। तो ये सब ये सब देख सकते हो, हम हमारा यहाँ पर भी सेलेक्ट हो गया और यहाँ पर ही हम लोग इसको सेलेक्ट कर दिए और ये देख सकते हो हमारा हल्का पैंट भी सेलेक्ट कर दिया। तो हम लोग वापस ये प्लस में क्लिक करेंगे और इसको वापस से यहाँ से इसको सेलेक्ट कर देंगे, जैसे कि देख सकते हो। तो ये तो हो गया, बाकी का हम लोग जो है ना वो इरेजर टूल का मदद से इसको सही कर सकते हो। इसलिए मैं दोस्तों बोल रहा था कि अगर आप लोग ना ये पेन टूल का इस्तेमाल करोगे ना तो वो ज़्यादा बेहतर होगा, क्योंकि पेन टूल है ना आप लोगों का जो कट कटआउट में है ना वो डिटेल भी ज़्यादा अच्छा से देता है, यानी कि आपका कटआउट उसका अच्छा लगता है देखने में। और पेन टूल का जो होता है ना आप लोगों का बेफालतू का जगह सेलेक्ट नहीं, आप लोग मैनुअल सेलेक्ट करते हो, तो इसीलिए ये जो क्विक सिलेक्शन टूल है ये अपने आप सेलेक्ट करता है। इसीलिए दोस्तों इसमें गलत गलत आप लोगों को कभी कभी सेलेक्ट कर देता है। जैसे कि हमारा कुछ कुछ जगह हम लोग को ये जगह नहीं चाहिए, तो ये सब ये सब अनसेलेक्ट करने के लिए ना तो आप लोग ये जो क्विक सिलेक्शन टूल है ना इसका इस्तेमाल कर लो, माइनस वाला सेलेक्ट करो और इसको यहाँ सेलेक्ट कर लो, तो ये आप लोगों का जो है ना बेकार वाला एरिया आप लोग यहाँ सेलेक्ट कर सकते हो, जैसे कि आप यहाँ पर ही देख सकते हो। अब यहाँ तो दोस्तों हो गया, अब यहाँ देख सकते हो हमारा ये वहाँ पर भी माइनस की ज़रूरत पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर ही हाथ को थोड़ा सा ज़्यादा सेलेक्ट कर लिया है। यहाँ से ये भी हो गया, ये भी सेलेक्ट हो गया। अब यहाँ पर ही देख सकते हो, यहाँ आप लोगों को थोड़ा डिटेल वगैरह में इसमें ध्यान देना पड़ेगा। क्विक सिलेक्शन टूल का अगर आप लोग इस्तेमाल करोगे तो कटआउट के लिए। बाकी क्विक सिलेक्शन टूल अगर आप लोगों को फास्ट चाहिए तो फास्ट एक नंबर बहुत जल्दी आप लोगों का जो कटआउट है वो करके दे देता है। अगर आप लोग कंपेयर करोगे आप लोगों का जो पेन टूल है, पेन टूल आप लोगों का बहुत ज़्यादा टाइम लेता है, मगर जो क्विक सिलेक्शन टूल है ना वो आप लोग काफ़ी ज़्यादा जल्दी कटआउट करने में मदद करता है। जैसे कि आप यहाँ पर ही देख सकते हैं हमारा कितना जल्दी हमारा पूरा फोटो को है ना वो एक तरह एक तरह से हमारा कटआउट कर ही दिया। जैसे कि आप यहाँ पर ही देख सकते हो कुछ कुछ जगह यहाँ पर ही हम लोग इसको भी सेलेक्ट कर लेंगे और यहाँ से हम लोग इसको भी यहाँ सेलेक्ट कर देंगे। तो ये हमारा हो गया दोस्तों पूरा का पूरा सेलेक्ट। जैसे कि आप यहाँ पर ही देख लो एक बार बढ़िया से देख सकते हैं हमारा पूरा का पूरा एक तरह से फोटो को है ना वो बढ़िया तरीका से सेलेक्ट कर दिया। तो सेलेक्ट आप लोग जैसे ही कर दोगे ना अपना फोटो को क्विक सिलेक्शन टूल से, तो सेलेक्ट कर लेने के बाद ना अब आप लोग क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर ही आप लोग को एक देख सकते हो।
एक बॉक्स टाइप का आप लोगों को यहाँ देखने को मिलेगा ऐड ए मास्क करके, जैसे कि देख सकते हो यहाँ पर ही ऐड ए मास्क। तो आप लोग जैसे इसमें क्लिक करोगे ना तो ये जो आप लोगों का बैकग्राउंड है ना, आप लोगों का जो फोटो का है ना वो निकल करके आ जाएगा। आप लोग देख लो, ये आप लोगों का जो है ना बीच वाला ये निकल करके आ गया, बैकग्राउंड रिमूव हो गया। तो देख सकते हो कितना अच्छा से हमारा बैकग्राउंड रिमूव हो गया। अब आप लोग क्या कर सकते हो, ये वाला जो है ना आप लोगों का ये वाला मास्क दिखता होगा, ये मास्क में आप लोग राइट क्लिक करना और आप लोग यहाँ पर ही ऐड अप्लाई लेयर मास्क में क्लिक कर देना। जैसे ही आप लोग अप्लाई लेयर मास्क में क्लिक कर दोगे ना तो अब आप देख सकते हैं हमारा जो फोटो है ना वो पूरा मस्त तरीका से कटआउट करके दे दिया हमें। तो ये अब हमारा ये सब हो जाने के बाद ना अब आप लोगों को बैकग्राउंड चूज़ करना है, क्योंकि आप लोगों को तो पता है कि हम लोग मैनिपुलेशन एडिटिंग कर रहे हैं। तो मैनिपुलेशन एडिटिंग के लिए ना आप लोगों को जो बैकग्राउंड है ना उसको सेलेक्ट करना पड़ता है। तो मैं यहाँ पर ही ना मेरे पास काफ़ी सारा बैकग्राउंड है। अगर आप लोगों को ये सब बैकग्राउंड का लिंक चाहिए ना तो आप मेरे को कमेंट बॉक्स में बोलो, मैं आप लोगों को ये सब लिंक है ना प्रोवाइड कर दूंगा। instagram पर मैसेज करो मेरे को, मैं आप लोगों को ये सब जो बैकग्राउंड है ना, मेरे पास काफ़ी सारा बैकग्राउंड है, मैं आप लोगों को वो सारा का सारा बैकग्राउंड ना प्रोवाइड कर दूंगा। अब बैकग्राउंड भी आप लोगों को ना फोटो के हिसाब से लगाना है, ऐसा बैकग्राउंड लगाना जो कि सूट करे। अब ऐसा नहीं कि आप लोग जो तो बैकग्राउंड लगा दो, जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पर ही मेरे पास एक बैकग्राउंड है, आप लोगों को ना बैकग्राउंड चेक करना पड़ेगा कि आपका फोटो में ना वो बैकग्राउंड मैच कर रहा है कि नहीं। यहाँ देखते होंगे हमारा फोटो के ऊपर अप्लाई हो गया है। तो आप लोग क्या करना, ये जो हमारा जो है ना फोटो यहाँ देख सकते हो हमारा ये कटआउट वाला है, तो कटआउट वाला को आप लोग ऊपर लेना तो अभी हमारा फोटो के ऊपर अप्लाई हो जाएगा। देख सकते हो ये वाला बैकग्राउंड हमारा सूट नहीं कर रहा है, तो ये वाला बैकग्राउंड को हम लोग हटा देंगे। और भी यहाँ पर ही काफ़ी सारा आप लोगों को बैकग्राउंड मैं यहाँ पर ही रखा हुआ है, जैसे कि नेचर बैकग्राउंड, तो नेचर बैकग्राउंड मैंने काफ़ी सारा यहाँ पर ही रखा हुआ है। तो काफ़ी ज़्यादा खोजने के बाद ना हमें इस फोटो के लिए ना एक बैकग्राउंड देखने को मिल गया है, यहाँ देख सकते हो। तो हम लोग यहाँ पर इस बैकग्राउंड को यहाँ पर ही अप्लाई कर दिए और जैसे कि देख सकते हो आप लोगों का यहाँ पर ऐसे अप्लाई हुआ रहेगा, तो आप लोग इसको नीचे ले आना तो आप लोगों का इसके ऊपर अप्लाई हो जाएगा। आप लोग को सिर्फ ना इसमें बैकग्राउंड ही चेंज करना नहीं है, आप लोग साथ ही साथ आप लोग को हल्का फुल्का इसमें कलर ग्रेडिंग भी ऐड करना है, तभी जा करके आप लोगों का जो ये वाला है ना मॉडल है ना, ये आप लोगों का फोटो से मैच करेगा। आप लोगों को तो सबसे पहले कलर ग्रेडिंग जो करना है ना वो आप लोगों का जैसे कि देख सकते हैं ये मॉडल है ना इसमें करना है, तो आप लोग ये मॉडल को सिलेक्ट कर लेना। यहाँ पर आप लोगों का जो भी है उसको सिलेक्ट कर लेना, यहाँ पर ही कैमरा रॉ को सिलेक्ट कर लेना। तो कैमरा रॉ को आप लोग जैसे सिलेक्ट कर लोगे ना तो आप लोगों का ये जो मॉडल का है ना वो वाला खुल करके आ जाएगा। तो आप लोगों को ध्यान रहे, आप लोगों को इस टाइप का कलर ग्रेडिंग करना है कि जिससे कि आप लोगों का मॉडल से पूरा मैच खाए। जी हाँ दोस्तों, अब ऐसा नहीं कि आप लोग जैसा भी कलर ग्रेडिंग कर दिए मॉडल से मैच खाए, आप लोगों को ऐसा कलर ग्रेडिंग करना है। तो यहाँ से आप लोग कलर ग्रेडिंग करने के लिए आप लोग क्या करना, यहाँ से आप लोग देख सकते हैं, यहाँ बेसिक में आप लोग जाके हल्का फुल्का टेम्परेचर को थोड़ा सा बढ़ा देना, क्योंकि आप देख सकते हो ये वाला फोटो का भी थोड़ा सा ब्राउनिश टाइप का है। तो आप लोग यहाँ से हल्का फुल्का इसका टेम्परेचर को इंक्रीज़ कर देंगे। तो टेम्परेचर हम लोग हल्का सा बढ़ा दिए। अब टेम्परेचर को बढ़ाने के बाद हल्का सा वाइब्रेंस को बढ़ा देंगे, हल्का सा। देख सकते हो हमारा येलोइश टोन को लाना है, हल्का सा येलोइश टोन को। ओके।
यहाँ से हाईलाइट्स को, हाईलाइट्स ठीक है, यहाँ से कंट्रास्ट भी ठीक है, हल्का फुल्का ठीक है, एकदम हल्का सा। और शैडो आप लोगों को मन चाहे तो आप लोग शैडो भी बढ़ा सकते हो। तो यहाँ से हम लोग शैडो को हल्का सा बढ़ाएंगे, एकदम शैडो को यहाँ से हो गया। अब आप लोगों को जो काम करना है, ज़्यादा काम नहीं करना है यहाँ पर ही, वरना उतना अच्छा नहीं लगेगा। अब जो काम करना है आप लोगों को कलर मिक्सर में करना है। कलर मिक्सर में आ जाने के बाद ना यहाँ पर ही आप लोगों को ध्यान देना है कि आप लोगों को जो भी कलर ना बैकग्राउंड, यहाँ से एकदम बैकग्राउंड से आप लोगों को मैच करवाना है। सबसे पहला बात रहे ब्राउन कलर, तो यहाँ से आप लोग क्या करना है, ये जैसे कि देख सकते हैं ये वाला नीचे आप यहाँ पर देख सकते हैं, इससे आप लोगों का बैकग्राउंड से पूरा मैच करना चाहिए। तो ये वाला हम लोग यहाँ पर ही ये जो ब्राउन कलर है ना हम लोग इसको इंक्रीज़ कर देंगे हल्का सा, जैसे कि देख सकते हो हल्का सा हम लोग ब्राउन कलर को यहाँ से इंक्रीज़ कर दिए। तो यहाँ से देख सकते हो हम लोग इसमें इस टैब का ऐड कर दिए, ज़्यादा ऐड नहीं किए क्योंकि हमारा जो बैकग्राउंड है ना वो उससे हल्का सा मैच करवाना है, जैसे कि आप देख सकते हो। तो यहाँ से हम लोग इसको प्लस में क्लिक कर देंगे। तो अब आप दोस्तों देख सकते हैं काफ़ी हद तक हमारा फ़ोटो से ना वो मैच खा रहा है, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हो, पहले का देख लो और यहाँ अब का देख लो। तो यहाँ आप जैसा कि देख सकते हो, यहाँ आप देख सकते हो हम लोग यहाँ पर ये जो बाल को है वो सही नहीं किए, यहाँ हमारा कुछ कुछ कटआउट है, तो ये सबको हम लोग सही करेंगे वीडियो के लास्ट में। जब हम लोग बात करेंगे रिटचिंग है ना, रिटचिंग का जब हम लोग बात करेंगे ना तब हम लोग सही करेंगे, जो हल्का हल्का जो हमारा दिख रहा है ना हल्का हल्का ये सब ये सब, तो ये सब हम लोग बात करेंगे रिटचिंग के टाइम। तो अभी हम लोग ये सब का बात नहीं करेंगे। तो मैनिपुलेशन में क्या होता है ना, आप लोगों का जो फोटो है ना का बैकग्राउंड है ना उसको हम लोग चेंज करते हैं, साथ साथ इसमें हल्का फुल्का कलर ग्रेडिंग करते हैं, जिससे कि हमारा जो फोटो का है ना वो और ज़्यादा अच्छा लगता है देखने में। तो इसको मैं सेव कर लेता हूँ, वीडियो के लास्ट में हम लोग रिटचिंग करेंगे, उसके बाद हम लोग इसमें अप्लाई करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने उसी फोटो को ओपन कर लिया जो हमारा पहले में था। अब देखो आप लोगों को ना, हम अब हम लोग बात करेंगे रिटचिंग का। तो रिटचिंग ना आप लोगों को पहले ही अप्लाई करना है, यानी कि आप लोग जब अपना फोटो को एडिट करने वाले होंगे ना उससे पहले ही अप्लाई करना रिटचिंग को। रिटचिंग को बाद में मत अप्लाई करना, मैं आप लोगों को बता दूं। कलर ग्रेडिंग करने के बाद अप्लाई मत करना, कलर ग्रेडिंग करने से पहले अप्लाई करना, ओके। और अगर आप लोग मैनिपुलेशन एडिटिंग कर रहे हो ना तब मैनिपुलेशन में आप लोग बाद में अप्लाई कर सकते हो। अगर आप लोग कलर ग्रेडिंग कर रहे हो ना तो उसमें आप लोगों को रिटचिंग का ज़रूरत पड़ेगा ही पड़ेगा। अगर आप लोग मैनिपुलेशन एडिटिंग कर रहे हो ना तब उसमें आप लोग कलर ग्रेडिंग प्लस रिटचिंग दोनों का ज़रूरत पड़ेगा, तो आप लोगों को ये चीज़ भी ध्यान देना है। तो यहाँ देख सकते हो हम लोग यहाँ पर ही एडिट नहीं किए हुए, यहाँ पर ही हमारा बैकग्राउंड वगैरह एडिट नहीं है। तो यहाँ पर अब आप लोगों को क्या करना पड़ेगा ना, यहाँ पर ही अगर आप लोग सबसे पहले हम लोग बात करेंगे पिंपल हटाने का, उसके बाद बात करेंगे हमारा फेस ग्लो करने का, उसके बाद बात करेंगे ऑयल पेंट, उसके बाद बात करेंगे हमारा फेस स्मूथ का। तो पिंपल हटाने के लिए यहाँ पर आप लोगों को एक टूल मिल जाएगा जिसका नाम है स्पॉट हीलिंग टूल। यहाँ से आप लोग सेलेक्ट करके ना जो अपना फेस का पिंपल है उसको पूरा यहाँ से रिमूव कर सकते हो, जैसे कि आप लोग यहाँ पर ही देख सकते हो। ये ब्रश में आप लोगों को राइट क्लिक करना, यहाँ पर ही मिक्सर ब्रश टूल सेलेक्ट कर देना। और मिक्सर ब्रश टूल सेलेक्ट करने के बाद ना ये वाला दिखता होगा यहाँ कस्टम का बगल में पेन में आप लोगों को ये क्रॉस किया होगा तो आप लोग इसको सेलेक्ट कर लेना। यहाँ पर ही वेट को आप लोगों को दस में कर देना। जी हाँ दोस्तों, दस में कर दिए। अब आप लोग इसको जूम कर लेना, तो जूम हम लोग कर लिए। अब आप लोग ये जो वेट है ना, ये जो देख सकते हो जैसे कि यहाँ जो वेट है, तो आप लोग अब इससे काम करना स्टार्ट कर सकते हो। ये ब्रश टूल से अब आप लोग अपना जो फेस को है वो स्मूथ कर सकते हो, जैसे कि आप लोग देख सकते हो। तो मैं तो आप लोगों को फटाफट करके दिखा रहा हूँ, आप लोग इसमें जितना टाइम दोगे ना ये उतना अच्छा होता है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर ही हम लोग थोड़ा सा ना यहाँ पर ही लिप्स में भी अप्लाई कर लेंगे। तो लिप्स में अप्लाई हम लोग करेंगे, यहाँ पर ही इसको थोड़ा जूम कर लेते हैं और इसको थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं, वेट को थोड़ा बढ़ा देते हैं और यहाँ पर ही लिप्स में अप्लाई कर देते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं हमारा जो फेस में है ना वो इस टाइप का आपका फेस में आप लोगों का इस टाइप का स्मूथनिंग इफेक्ट ऐड हो जाएगा। आप लोग इसी टाइप का ना जो हैंड में हाथ में हो गया, आप लोगों का गला के पास हो गया, सब जगह आप लोग इसी टाइप का जो है ना फेस स्मूथनिंग अप्लाई कर सकते हो। तो फेस मैंने आप लोगों को पिंपल बता दिया, फेस स्मूथनिंग बता दिया। अब बात करते हैं आप लोगों का इसमें। तो पहले हम लोगों ने ना इसमें फेस का स्मूथनिंग है ना इसको अप्लाई कर लिया। अब बात करते हैं कि फिर अपना जो फेस को है ना वो गोरा कैसे करते हैं। अब देखो फेस को गोरा करने के लिए मैं यहाँ पर ही तीन मेथड यूज़ करता हूँ, तीनों में से आप लोग किसी को भी यूज़ कर सकते हो गोरा करने के लिए। सबसे पहला ट्रिक है आप लोग यहाँ फिल्टर में चल जाना, यहाँ पर कैमरा रॉ में चल जाना अपना अगर फेस को गोरा करना है तो। और यहाँ पर आप लोग कलर मिक्सर मिलेगा, यहाँ चल जाना, यहाँ पर ही एच एस एल सेलेक्ट कर लेना, यहाँ पर ही ल्यूमिनेंस मिलेगा। ल्यूमिनेंस में चल जाने के बाद यहाँ सामने कर लोगे ना, यहाँ पर आप लोगों को ऑरेंज मिलेगा। ये ऑरेंज अगर आप लोग बढ़ाओगे ना, क्योंकि जो फेस के ना अगर आप लोग ऑरेंज बढ़ाओगे ना तो आप लोगों का जो फेस है ना वो गोरा हो जाएगा। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं हम लोगों ने ऑरेंज बढ़ाया पचास परसेंट, तो हमारा ऑरेंज जो मतलब हमारा फेस है ना वो गोरा हो गया। कम किया तो फेस डल हो गया। तो आप लोग अपने मुताबिक देख लेना। मगर कई बार इसमें ऐसा होता है ना कि जहाँ जहाँ ऑरेंज कलर है ना वहाँ वहाँ भी आप लोगों का ज़्यादा रोशनी बढ़ जाता है। तो अगर आप लोगों को ये वाला मेथड सही नहीं लगे, तो अगर आप लोगों को इसमें सही नहीं लगे तो आप लोग एक और मेथड है उसको भी अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पर आप लोगों को प्लस का मिलेगा। एक और ट्रिक है आप लोगों का फेस को गोरा करने के लिए, यहाँ प्लस में क्लिक कर देना, न्यू लेयर ऐड हो जाएगा। यहाँ पर आप लोग ना नॉर्मल से ना सॉफ्ट लाइट सेलेक्ट कर लेना। जैसे सॉफ्ट लाइट सेलेक्ट कर दोगे ना, यहाँ पर आप लोग जूम कर लेना और आप लोग यहाँ पर ही पेंट ब्रश सेलेक्ट कर लेना। पेंट पेंट ब्रश हमने सेलेक्ट कर दिया, ओके। तो पेंट ब्रश सेलेक्ट करने के बाद ना यहाँ पर ही आप लोगों को ना व्हाइट कलर सेलेक्ट करना, या तो व्हाइट सेलेक्ट कर लेना या तो हल्का सा येलो स्टोन टाइप का आप लोगों को जो सही लगे सेलेक्ट कर लेना। आप लोगों को जो भी व्हाइट या तो फिर हल्का येलो स्टोन आप लोगों को जो सही लगे कर लेना। और फिर क्या करना, अपना वहाँ पर ही जहाँ भी आपको गोरा करना है वहाँ पर ही आप लोग इसको चला देना। तो इससे क्या होगा ना, अब आपका जो फेस है ना वो तो यहाँ पे आप लोगों को ना देख सकते हो फिर आप लोगों का गोरा हो जाएगा। अगर आप लोगों को ना येलो सेलेक्ट नहीं करना है ना, आप लोग यहाँ से ना व्हाइट भी सेलेक्ट कर सकते हो। व्हाइट भी सेलेक्ट कर दोगे ना फिर भी आपका गोरा हो जाएगा। ओके, तो आप लोग अपने मुताबिक देख करके कर लेना। जैसे कि आप देख सकते हो अभी मेरा किस टाइप का गोरा हो रहा है। मगर एक बात आप लोगों को ध्यान देना है, आप लोगों को पूरा फेस में अप्लाई नहीं करना है। जैसे कि आप देखें कि मैं पूरा फेस में अप्लाई कर दिया, आपको ब्लैक ब्लैक जगह में छोड़ देना। जैसे कि यहाँ पर ही ब्लैक है ना, यहाँ पर ही आप लोगों को अप्लाई नहीं करना है। ये कई बार देखने में ना आर्टिफिशियल भी लगता है, तो मैं इसीलिए ना ये उस इसको ना मैं उतना अप्लाई, जैसे कि आप इसको देख सकते हो, तो ये कई बार ना आर्टिफिशियल भी लगता है। अगर आप लोग दोनों में से कोई ट्राई करना, आप लोगों को जो सही लगे ना आप लोग उसको भी यूज़ कर सकते हो। एक और ट्रिक है जो कि मैं सबसे ज़्यादा यूज़ करता हूँ अपना फेस को गोरा करने के लिए, वो है आप लोगों का डोज टूल। डोज टूल यहाँ पर ही सिलेक्ट कर लेना और यहाँ पर आप लोग एक्सपोजर अपने मुताबिक सिलेक्ट कर देना कि आप लोग कितना गोरापन चाहिए। फॉर सपोज मेरा पच्चीस परसेंट चाहिए तो पच्चीस परसेंट, फिर यहाँ पर ही शैडो सेलेक्ट कर लेना, या तो मिड मिड टोन या तो हाईलाइट, जो आपको आपका फेस में जो सूट करे ना अपने मुताबिक सेलेक्ट कर देना। मैं यहाँ पर ही शैडो सूट कर सेलेक्ट करता हूँ और अब देखना यहाँ पर ही मैं फटाफट इसको गोरा करना स्टार्ट कर दूंगा। यहाँ पर ही मैं बैकग्राउंड इसको सेलेक्ट कर दिया, इसको मैं फटाफट डिलीट कर देता हूँ। ये मेरा लेयर है। अब देखो, तो इससे भी ना आप लोग चाहे ना तो अपना फेस है ना उसको गोरा कर सकते हो। जैसे कि आप यहाँ पर ही देख सकते हो, यहाँ पर इस टाइप का। और फिर आप लोगों को यहाँ पर ही जहाँ पर ही आप लोगों का ब्लैक या दाढ़ी है जहाँ पर ये सब है, आप लोगों को थोड़ा सा ना एक्सपोजर कम कर देना है ये सब जगह में, जिससे कि थोड़ा सा मैच हो जाए। जैसे कि ये सब जगह, ये सब जगह थोड़ा सा आप लोगों को ये सब जगह में एक्सपोजर कम कर करना है। बाकी आप लोगों का जो स्क्रीन है वहाँ पर ही आप लोगों के स्क्रीन में एक्सपोजर वापस बढ़ा देना है। तो अब आप देख सकते हो दोस्तों हमारा जो फेस है ना वो पूरा तरीका से गोरा हो गया। आप लोगों के पास बढ़िया से देख लो। तो इसी तरीके का यूज़ करके ना आप लोग अपना फेस को ना वो गोरा भी कर सकते हो। अब वो आप लोगों के ऊपर डिपेंड करता है कि आप लोग कैसा करते हैं। मैंने यहाँ कुछ एक्सपोजर कुछ ज़्यादा ही सेलेक्ट कर लिया, ओके, तो आप लोगों को कम एक्सपोजर यहाँ पर ही सेलेक्ट करना है। यहाँ जब मैं डोर्स टूल को सेलेक्ट किया तो यहाँ एक्सपोजर आप लोगों को कम से कम ही रखना है। पच्चीस परसेंट मेरे को एकदम सही लगता है, तो मैं मैक्सिमम ना पच्चीस परसेंट को ही यूज़ करके करता हूँ। ओके, तो यहाँ से आप लोग इसको यूज़ करके ना अपना जो फेस को है वो गोरा कर सकते हो। यहाँ से आप जैसा कि देख सकते हो। अब हम लोग बात करेंगे कि इसके में जो ऑयल पेंट है ना उसको कैसे अप्लाई करते हैं। यहाँ फिल्टर में चल जाना, यहाँ पर आप लोगों को ऑयल पेंट यहाँ पर ही जो है ना स्टाइलाइज में मिल जाएगा आप लोगों को ऑयल पेंट। यहाँ देख सकते हैं इसका ऑयल्स में ऑयल पेंट बहुत ज़्यादा अप्लाई है, तो हम लोग इसको थोड़ा कम कर देंगे। तो यहाँ आप देख सकते हो यहाँ पर हमने ऑयल पेंट को भी अप्लाई कर दिया। तो आप लोग अपने मुताबिक यहाँ पर ही ना प्रीसेट देख लेना कि आप लोगों को किस टाइप का ऑयल पेंट चाहिए। यहाँ से आप लोग ज़्यादा कम वगैरह ये सब भी कर सकते हो, जैसे कि आप यहाँ पर ही देख सकते हो।
यहाँ से हम लोग ओके में क्लिक कर दिए तो अब हमारा जो है ना फ़ोटो में वो ऑयल पेंट भी अप्लाई हो जाएगा। तो जैसे कि आप देख सकते हैं हमारा फ़ोटो में ना ये ऑयल पेंट भी ऐड हो गया, आप लोग यहाँ पर ही देख सकते हो। अब आप लोग ये ऑयल पेंट वगैरह अप्लाई करने के बाद अब अगर अब अगर आप लोग एडिट करोगे ना अपना बैकग्राउंड को, तो ये देखने में ना काफ़ी ज़्यादा बेहतर लगेगा, काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगेगा। यहाँ देख सकते हो हम लोग जो है ना वो गोरा वाला इफेक्ट हम लोग सिर्फ जो है ना हमारा फेस में ही अप्लाई किया। आप लोग चाहे ना तो पूरा यहाँ पर भी सेम टू सेम वैसे ही करके अप्लाई कर सकते हो। जैसे कि आप देख सकते हो हमारा ऑयल पेंट भी हो गया, वो भी ऐड हो गया। अब आप लोग इसको एडिट करना तो अच्छा एडिट होगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो अब हम लोग ये वाला फोटो में आ चुके हैं। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे कि इसमें हम लोग जो बाल को है ना वो कैसे खड़ा कर सकते हैं। यहाँ पर ही आप लोग क्या कर सकते हो, जो ये वाला यहाँ पर ही आप लोग मिलेगा, देख सकते हो यहाँ पर ही आप लोगों को ब्लर टूल वाला मिलेगा, तो आप लोग इसमें राइट क्लिक करना। यहाँ पर आप लोगों को स्मर्ज टूल मिलेगा। जैसे ही स्मर्ज टूल में क्लिक कर दोगे ना, यहाँ से आप लोग चल जाना इसमें, जैसे कि देख सकते हो ये ब्रश वाला में, और यहाँ से आप लोग सेलेक्ट कर देना कि आप लोगों को कौन सा ब्रश चाहिए। जो भी ब्रश आप लोगों को सही लगे ना तो आप लोग उस ब्रश को ले लेना, आप लोगों का उसके लिए काम आ जाएगा। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों का बाल को खड़ा करने के लिए तो यहाँ हम लोग सेपरेट जो सूटेबल जो ब्रश है हम लोग उसको सेलेक्ट कर लेते हैं। ये वाला ब्रश दोस्तों हमने सेलेक्ट किया है, यहाँ से हम लोग इसको थोड़ा कम कर देंगे। अब आप देख सकते हो हमारा जो बाल है ना वो भी खड़ा होने स्टार्ट हो गया। तो आप लोगों को बस ब्रश जितना अच्छा होगा ना तो आप लोग उतना अच्छा आप लोग इसमें बाल को उठा पाओगे। जैसे कि आप लोग देख सकते हो हम लोग यहाँ पर बाल का काम कर दिए। अब पहले से हमारा जो वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है देखने में। आप लोग थोड़ा इसमें और टाइम दोगे ना तो ये और ज़्यादा अच्छा लगेगा। यहाँ पर ही हम लोग फेस स्मूथनिंग और पिंपल वगैरह वो सब हटाना, गोरा करने को उसमें ध्यान नहीं देंगे, क्योंकि मैंने उसको पहला वाला में कवर कर दिया था। तो यहाँ पर ही हम लोग जो ध्यान देंगे, अब आप देख सकते हैं यहाँ पर ही कुछ कुछ जगह इस टाइप का है, हमारा कुछ कुछ जगह छूट गया था। तो अब ये सब करने के लिए आप लोग इरेजर ले लेना और हल्का हल्का इसका जो है ना हार्डनेस को कम कर देना और इसको हटा देना ऐसे ऐसे करके, या फिर आप लोग इसको हार्डनेस को थोड़ा बढ़ा देना और यहाँ से इसको कम कर देना। बस ज़्यादा नहीं करना है। जहाँ पर ही आप लोगों को लगे कि यहाँ पर ही थोड़ा सा और कम होगा तो आप लोग वहाँ पर ही थोड़ा सा देख करके इसको कम कर देना। मैनिपुलेशन में थोड़ा सा मेहनत दोस्तों ज़्यादा होता है, पहले आप लोगों का कलर ग्रेडिंग से ज़्यादा मेहनत होता है मैनिपुलेशन में, और आप लोगों को सही बैकग्राउंड चूज़ करना सबसे मेन है। अगर गलत बैकग्राउंड चूज़ करोगे तो फिर आप लोगों का फ़ोटो से मैच नहीं करेगा, और कलर ग्रेडिंग करोगे तभी उस फोटो से भी मैच करेगा। जो जो बैकग्राउंड आप लोग चूज़ किए होंगे ना, तभी वो तभी वो बैकग्राउंड से आप लोगों का मैच करेगा फोटो, अगर आप लोग कलर ग्रेडिंग बढ़िया करोगे तो। यहाँ आप देख सकते हो हम लोग का जो बेकार बेकार है ना, हम लोग उसको यहाँ से इरेज कर देंगे। ऐसे ऐसे दोस्तों आप लोग करके ना अपना जो फोटो में है ना वो कलर ग्रेडिंग मिक्सर वगैरह वो सब कर सकते हो।
यहाँ पर आप लोगों को थोड़ा और काम है, जैसे कि आप लोगों को थोड़ा फेस स्मूथ करना पड़ेगा। तो ये तो हो गया दोस्तों, देख सकते हो यहाँ पर हमारा जो बाल वाल का सब काम हो गया। अब फेस उसका तो आप लोग कर ही लोगे। अब आप लोगों को एक और काम करना होगा, आप लोग जब भी बैकग्राउंड ऐड करोगे ना तो वहाँ पर ही ना हल्का सा हल्का से बैकग्राउंड सेलेक्ट कर देना, हल्का सा जो ब्लर इफेक्ट है ना उसको भी अप्लाई कर देना। ब्लर इफेक्ट अप्लाई करने से क्या रहेगा ना, अगर आपका मान लीजिए फोटो हल्का सा क्वालिटी कम है ना तो उसमें भी आप लोगों का जो फोटो है ना वो देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगेगा और मैच भी करेगा। तो यहाँ पर हम लोग हल्का ब्लर इफेक्ट भी अप्लाई कर दिए। ओके, ये सब तो हो गया दोस्तों हमारा, इसमें भी कलर ग्रेडिंग हमने कर दिया। अब फेस वाला आप लोग सब कर लेना। अब दोस्तों अगर आप लोगों को ना अपना Manipulation को ना और ज़्यादा अच्छा बनाना है ना तो आप लोग इसमें लेंस फ्लेयर भी अप्लाई कर सकते हो। अब लेंस फ्लेयर क्या होता है तो मैं आप लोगों के ऊपर दिखा देना चाहता हूँ। लेंस फ्लेयर कुछ इस टाइप का होता है, यानी कि आप लोग कुछ इस टाइप का होता है। तो मैं आप लोगों को बता दूँ ये कैसे अप्लाई करते हैं। अगर जैसे कि आप लोग कोई भी एक येलो कलर का ले लो, आप लोग येलो कलर का ही मैक्सिमम लेना, क्योंकि डे लाइट में येलो कलर का ही अच्छा लगता है। जैसे कि आप देख सकते हैं इस टाइप का रहता है लेंस फ्लेयर। आप लोगों को यहाँ पर ये लेंस फ्लेयर देख सकते हैं, ये ब्लैक इस टाइप का रहेगा। यहाँ पर ही नॉर्मल को जा करके स्क्रीन में सेलेक्ट कर लेना पड़ेगा। आप लोग इसको क्या करो, बड़ा कर सकते हो और बड़ा करके इसको आप लोग ऐसे करके अप्लाई कर सकते हो, जो कि देखने में आपका फोटो में और ज़्यादा अच्छा लुक अप्लाई कर सकता है। आप लोगों को देखना पड़ेगा कि कहाँ पर ही अप्लाई करने से ना आप लोगों का जो फोटो में है ना वो अच्छा लगेगा। फॉर सपोज मैं यहाँ पर ही अप्लाई कर रहा हूँ तो मेरा यहाँ पर भी जो है ना वो फोटो में काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। तो आप लोगों को ये देख कर अप्लाई करना है कि आप लोगों का जो ये लेंस फ्लेयर है ना वो कहाँ पर ही अच्छा लग रहा है ना। और अच्छा आप लोगों का इफेक्ट चाहिए तो आप लोग क्या करना ना, ये दोनों को मर्ज कर देना। तो आप लोग यहाँ जाके मर्ज कर देना। मर्ज कर दोगे ना तो फिर यहाँ से जा करके फिल्टर से जा करके ना यहाँ पर ही आप लोगों को ऑयल पेंट मिलेगा। अगर आप लोग इसमें भी हल्का ना ऑयल पेंट अप्लाई कर दोगे ना तो ये वाला भी फोटो ना आप लोगों का देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगने लगेगा। यहाँ पर हम लोग इसमें भी ऑयल पेंट अप्लाई कर देते हैं, जो कि आप लोगों का बैकग्राउंड से इसको पूरा मैच करवा देगा। तो आप लोग चाहे तो इसमें ऑयल पेंट भी अप्लाई कर सकते हो। तो मैं यहाँ पर ही ऑयल पेंट अप्लाई कर देता हूँ, जैसे कि आप यहाँ पर ही देख सकते हो। हम लोग यहाँ पर ही ऑयल पेंट भी अप्लाई कर दिए। आप लोग बहुत सारे फोटोज़ में देखेंगे, बहुत सारे लोगों का फोटोज़ में उनका फोटो आप उनका फोटो एक पेपर में ऐड रहता है। तो पेपर ऐड करने के लिए ना आप लोग यहाँ फाइल में चल जाना, यहाँ न्यू पे चल जाना। न्यू पे चल जाओगे ना, यहाँ पर आप लोग twelve eighty into seven twenty P select कर लेना, क्रिएट में क्लिक कर देना। यहाँ पर ये वाला फोटो है ना, तो इसको आप लोग क्या करना, ड्रैग कर देना और यहाँ से यहाँ पर ला करके ड्रॉप कर देना। तो हम लोग यहाँ पर इसको ड्रैग एंड ड्रॉप कर दिए, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसको थोड़ा सा बैक कर देते हैं और इसको थोड़ा सा हम यहाँ पर ही एडजस्ट कर देते हैं। तो यहाँ आप देख सकते हो अब हमारा जो फोटो में ना वो पेपर भी ऐड हो गया। अब आप लोग क्या कर सकते हो, इस पेपर को थोड़ा सा छोटा भी कर सकते हो, जैसे कि आप यहाँ पर ही देख सकते हो। और सेव करने के लिए तो आप लोगों को तो पता ही होगा, यहाँ पर ही जा करके सेव एस में जा करके यहाँ सेव ऑन योर कंप्यूटर और यहाँ से जेपीजी सेलेक्ट करके अब आप लोग इसको यहाँ डेस्कटॉप या कहीं पर भी अब आप लोगों को इसको सेव करना है ना, तो आप लोग अब इसको सेव कर लेना और आपका जो फोटो है ना वो यहाँ पर ही आ जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पर ही देख सकते हो, यह हमारा आ गया। तो ऐसे ही करके दोस्तों आप जो है ना photoshop में है ना इस टैब के इसमें photo editing कर सकते हो। तो मैंने आप लोगों को ना टोटल दोस्तों तीन टैब का photo editing बता दिया। अब आप लोगों का दोस्तों क्रिएटिविटी के ऊपर डिपेंड करेगा कि आप लोग किस टैब का एडिटिंग करते हो इसमें। तो वीडियो पसंद आए तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल पे पहली बार आए हो तो भाई लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। दोस्तों फिर आऊँगा इस नई वीडियो को लेकर, तब तक के लिए बाय बाय। तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल पे सेट जरूर कर लेना। और इस वीडियो के रिगार्डिंग अगर आपको किसी भी टाइप का डाउट होना तो instagram में मेरे को मैसेज करके मेरे से पर्सनली पूछ भी सकते हो।